लेदर या स्पोर्ट्स के पॉलियेस्टर कपड़े पहनने के बाद काफी गर्मी होती है या फिर आप ऐसी जगह पे रहते हो जहां का वातावरन काफी गर्म रहता है ऐसे सिचुएशन में पसीना आना नॉर्मल सी बात है लेकिन कुछ लोगों को थंडी या बारिश के सीजन में भी बहुत पसीना आता है जबकि थंडी में लोग स्वेटर पहनते हैं लेकिन जिनको काफी घर्मी लगती है उन्हें कॉटन के कपड़े में भी पसीना आता है अगर ऐसा आपके साथ होता है तो जरूर कोई प्रॉब्लम है बहुत पसीना आने की वज़ा काफी सारी हो सकती है जैसे एज के साथ हॉर्मोनल चेंजिस होते है कभी कबार आप किसी बिमारी के लिए दवाई लेते है दवाई हाई प्रॉवर की होगी तो उस कारण भी पसीना आता है आज की इस विदियो में आपको कुछ संभावित कारणों के बारे में बताऊंगी क्यों कुछ लोगों को हर समय गर्मी महसूस होती है लेकिन अब शुरू करने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अबडेट पाने के लिए हमारी चानल आज काई गुरू को सब्सक्राइब करना ना भूले मैनोपोस मैनोपोस के दौरान माहिलाओ के शरील में काफी बतलाव होने लगते है कभी कबार सिर्फ शरील में ही नहीं तो महिलाओ के इमोशन में भी बतलाव होता है जैसे कभी बहुत गुसा आना बिना वज़त चर जाना ऐसे कुछ इमोशन चेंज दिखाए दिते हैं उसी तरह महिलाओ को मैनोपोस के दौरन यानि जो 40-50 की उम्र में है उन्हें बहुत गर्मी होना और पसीना आना नॉर्मल है जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि होर्मोन्स की वज़़से भी बहुत गर्मी हो सकती है और मेनोपोस के वक्त काफी होर्मोनल चेंजिस होते हैं जिससे कई महिलाओं को गर्मी और बहुत ज़्यादा पसीना आना ऐसी तकलीफ होंगी हाइपोग्लाइसेमिया क्या आपको टाइप टू डायबिटीज है यदि ऐसा है तो आपका शुगर लेवल बार बार कम होता रहेगा जिससे हाइपोग्लाइसेमिया कहते है शुगर लेवल कम होने की प्रॉब्लेम से निपटने के लिए आपके शरीर का हॉर्मोन एड्रिनालाइन चर्न होता है जिस वज़ा से आपको बहुत गर्मी महसूस होती है बहुत गर्मी होने के सिवा हाइपोग्लाइसेमिया के कारण हाथ कापना, चक्कराना और सरदर्ध होने ऐसे भी तकलीफे हो सकती है कुछ लोगों को हर छोटी बार पे काफी चिन्ता करने की आदत होती है और ऐसी चिन्ता करने से टेंशन और ब्लड प्रेशर बढ़ता है जिस कारण बहुत गर्मी महसूस होती है क्योंकि आप जब किसी बात पे काफी टेंस रहते हैं तो दिन सोर से धड़कना, ब्लड प्रेशर बढ़ना, ऐसे सिम्टम्स दिखाई देते है जिस कारण बहुत पसीना आने लगता है Mental Health Experts कहते हैं कि ये काफी common problem है आजकल के लोगों में लेकिन अच्छी बात ये है कि इसका इलाज साइको थेरपी, मेडिटेशन और योगा से कर सकते है medicines हर कोई जानता है कि दवाओं के सभी प्रकार के दुष्प्रभव यानि की side effects हो सकते हैं और कुछ दवाओं के side effects नॉर्मल होते हैं तो कुछ के काफी गंबील भी हो सकते हैं कुछ प्रकार के pain killing tablets और anti-depressants से बहुत गर्भी होने की संभाव नहों सकती हैं क्योंकि कुछ high power की दवाओं से body temperature high हो जाता है जिस कारण काफी पसिंग न आने लगता हैं इसलिए आप कोई भी दवाओं डॉक्टर से पूछ के ले और काफी टाइम तक high power की pain killers continue ना करें जिससे कुछ गंबीर बिमारिया भी हो सकती है तो अगर इससे जूड़ी आपके पास और भी कुछ जानकारी है तो हमें comment section में ज़रूर बताइए और अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया होगा तिसे like, share और subscribe ज़रूर करें और अगले वीडियो के लिए अलविदा दोस्तो धन्यवाद